Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो आज हम लोग लेके आ गए हैं previous year paper discussion, और वो भी किसका? फार्माकोग्नोसी का। कुछ बच्चे कह रहे थे सर एक लेक्चर देख लिया, बाकी के दो, यानी कि जो लेक्चर मैं डाल चुका हूं वो शायद आपको मिल नहीं रहे। तो मैं क्या करूंगा, इसी टाइप के मैंने पांचों चैप्टर के क्या किए हैं, धीरे धीरे करके पेपर डिस्कस कर रहा हूं मैं, और हर लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में बाकी चार के लिंक मैं दे दूंगा, जिससे क्या ढूंढना आसान रहेगा। एक का देख लिया, दूसरे का देख लो, तीसरे का देख लो, ठीक है ना। तो मान लो ये यहां पे कॉग्नोसी है, तो बाकी चार सब्जेक्ट का जो पेपर डिस्कशन है उसका लिंक मैं इसी के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। क्लियर है? और जो लोग मेरे आ, पहले के डिस्कशन देख चुके हैं तो सेम वैसा ही डिस्कशन हम कुछ यहां पे करेंगे और समझेंगे कि आखिरकार हमें कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या तरीका है, ठीक है, <coughs> कि पास हो जाए, और क्या तरीका है कि हमारे बहुत अच्छे नंबर आए, ठीक है ना। दोनों के लिए एक तरह से लेक्चर रहेगा। तो पास होने के लिए मैं कहीं ना कहीं लेक्चर बना चुका हूं एक, जिसमें मैंने समझाया था कि 50% कोर्स भी अच्छे से पढ़ लेते हो तो पास बड़े आराम से हो जाओगे, ठीक है ना। उसका भी लिंक मैं सबके नीचे डाल दूंगा, जिससे कि सब एक तरह से सीक्वेंस में आ जाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आता है अपना क्या, सिलेबस, ठीक है ना। तो उम्मीद कर रहा हूं सबके पास सिलेबस आ गया होगा। जिन बच्चों के पास सिलेबस नहीं है, ठीक है, वो लोग, कई बच्चों ने मुझे मैसेज किया कि सर सिलेबस आपका वाला दे दो जो मैं, मैं, जो मेरे पास है। मेरे पास बच्चों सिलेबस पीसीआई वाला है। तुम लोग एक काम करोगे, क्या लिखोगे, तुम लिखोगे यूट्यूब पर D.Pharm न्यू सिलेबस, ठीक है ना, और उसके आगे क्या लिख दोगे, mind nurture. यानी कि मेरा कोई भी लेक्चर देखना चाहते हो, हेडिंग का नाम डाल करके उसके आगे क्या लिख दो, mind nurture लिख दो, वो मेरा लेक्चर निकल आएगा। और इसमें जो लेक्चर वीडियो निकल के आएगा उसके डिस्क्रिप्शन में सिलेबस का लिंक दिया हुआ है, सब लोग इजीली निकाल सकते हो। और जो बच्चे ऐप में हैं उनको तो पता ही है, ऐप में मैंने दे रखा है, ठीक है। आगे आते हैं। तो कॉग्नोसी का सिलेबस की अगर हम जरा बात कर लें <clears throat> तो यहां पर ये सारी चीजें आती हैं हमारे पास, ठीक है, कि ऑब्जेक्टिव वगैरह क्या है। अब जरा हम लोग यहां पे बात कर लेते हैं कि सिलेबस, ठीक है ना, total one two three and then four five, मैंने पहले ही बताया फोर और फाइव काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। Four five six seven and then आया था हमारे पास eight nine ten eleven twelve, बारह चैप्टर हैं। आओ अब देखते हैं हम लोग अपना यूपी का 2022 का चैप्टर शुरुआत करते हैं अपने पांच नंबर वाले क्वेश्चन से, ठीक है ना। तो छह क्वेश्चन हमें करने हैं जो कि <coughs> सॉरी जो कि पांच पांच नंबर के हैं। तो देखो क्या आता है क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन, डिफाइन फार्माकोग्नोसी। तो यहां पर क्या आ गई, डेफिनेशन आ गई है, discuss the scope of pharmacognosy. तो क्वेश्चन अगर हम देखें तो जो मैं हमेशा दिखाने की कोशिश करता हूं कि क्वेश्चन हमको बहुत ज्यादा डेफिनेशन आ गई, ठीक है ना, और स्कोप ऑफ फार्माकोग्नोसी आ गया। मैं हमेशा कहता हूं अगर तुमको सिलेबस की हेडिंग भी अच्छे से आती है सिलेबस की सारी हेडिंग को अगर तुम तीन तीन चार चार लाइनों में लिखने की क्षमता रखते हो तो बहुत आराम से तुम्हारे 50 से 60 नंबर कहीं नहीं गए हैं, बहुत आराम से आएंगे। क्लियर है? आगे आते हैं, ठीक है। Next, describe in short various system of classification of crude drug. सारे सिस्टम ऑफ क्लास, क्योंकि 5 नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा, अब यहां पे देखो एक और चीज हेल्प हो रही है, ये मैं शायद बाकी पेपर में बताया हूं कि नहीं बताया हूं। यहां पे एक चीज और देख लिया करो, मार्क्स तोड़ दिए हैं 1 और 4, यानी कि यहां पर जो डेफिनेशन है ना उसको अगर तुम 1 से 2 लाइन में लिख दोगे चल जाएगा, क्योंकि वो 1 मार्क्स का है, उसमें 10 लाइनें लिख के कोई फायदा नहीं है। बाकी बचा स्कोप, वो 4 नंबर के हिसाब से हमें उसका आंसर करना है। बात समझ में आ रही ना? ये देखो पैटर्न टूट रहा है, 2 और 3। बाकी जो लेक्चर है उनमें पेपर में मैंने बताने की कोशिश की है, शायद किसी में भूल गया हूं तो यहाँ ध्यान दें कि जो नंबर टूटे हुए हैं उसी के हिसाब से आंसर करना। अब ये 5 नंबर का क्वेश्चन है अगला वाला, name the various method of evolution of crude drugs, ये 2 नंबर का, यानी कि यहां पर मेथड्स देने हैं और उसको एक एक लाइन में एक्सप्लेन कर दोगे चल जाएगा, बहुत ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करना। मेंशन the organoleptic evolution, अब ऑर्गेनोलेप्टिक को 3 नंबर के हिसाब से थोड़ा सा डिटेल में बता देंगे। बात समझ में आ रही है? इतना पार्ट 3 नंबर का, इतना पार्ट 2 नंबर का। तो क्वेश्चन टूट कर आ रहे हैं, तो 2 नंबर के हिसाब से बताओ, 2 नंबर के हिसाब से 4 पन्ने थोड़ा ना भरने हैं इसमें भैया, ठीक है ना। अब चलो देख लेते हैं, describe in short the various system of classification of crude drug. तो ये हमारे पास अगर हम बात करें, okay, classification of crude drug, ये आ गया, अच्छा क्वालिटी, अच्छा क्वालिटी कंट्रोल है, क्लासिफिकेशन ऑफ क्रूड ड्रग, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो 1 2 3 4 5 6, 6 सिस्टम है हमारे पास, इनको हम लोग क्या कर देंगे, एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं अभी, हम्म, हाँ, name the various method of evolution of crude drug, mention the organoleptic evolution. तो यहां पर अगर हम आ जाएं तो ठीक है, एवोल्यूशन ऑफ क्रूड ड्रग, तो ये वाली हेडिंग से पूरा क्वेश्चन एक तरह से हम देख सकते हैं, एवोल्यूशन ऑफ क्रूड ड्रग अपने आप में पूरा पूरा 5 नंबर में आ गया है। तो इसी के अंदर जो डिफरेंट तरीके हैं वो बताओगे तुम लोग कौन कौन से तरीके पढ़े हैं, और उसमें ऑर्गेनोलेप्टिक वाले को डिटेल में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दोगे। बात समझ में आ रही है? तो डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, पूरी हेडिंग ही एक तरह से 5 नंबर में आ गई है। आगे आते हैं, What are alkaloids? Write about the distribution and test of identification of alkaloid. देखो what are alkaloid एक नंबर का, distribution and test of identification of alkaloid 4 number का। अब ऑब्वियसली बात है टेस्ट हमारा एक या 2 लाइन का ही होगा। अब टेस्ट को थोड़ा ना तुम 10-15 लाइनों में लिखोगे भाई, रिएक्शन लिख दो, उसको एक्सप्लेन करो, तो इससे ज्यादा क्या है। बात बाकी क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन कहां कहां पाया जाता है, पत्तों में कहां पर है, ठीक है ना, तो वो इसका क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन आ जाता है। तो अब आ जाते हैं अपने अल्कलॉइड्स पर।
तो सीधा सीधा क्वेश्चन आ गया, अल्कलॉइड्स क्या है, ठीक है ना, उसका डिस्ट्रीब्यूशन और test, identification test, direct alkaloid, उसका एक पार्ट ये पूछा, एक पार्ट ये पूछा। तो जो मैं बता रहा हूं सीधा सीधा क्वेश्चन जो है सिलेबस से ही उठ के आ रहे हैं, बाहर से क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि हमारा सिलेबस सीमित किया गया है। अगर किसी स्टेट में या कहीं पर, जैसे लास्ट हमने शायद एक पेपर डिस्कस किया था, उसमें एक या दो क्वेश्चन कुछ बाहर से लग रहे थे, ठीक है ना, तो वो एक आध क्वेश्चन के चक्कर में अपना ये नहीं कि उस एक आध के चक्कर में पूरा ही आउट ऑफ कोर्स पढ़ना शुरू कर दो। हो सकता है एक आध चीजें कई बार आ जाए दो चार नंबर की, तो उससे परेशान नहीं होना है। क्लियर है? आगे आते हैं, the biological source, chemical constituent and therapeutic use of any two, कोई भी दो, है ना, ढाई ढाई नंबर के दो हैं। और देखो ढाई नंबर में क्या पूछ रहा है, biological source, chemical constituent and therapeutic use, तीन चीजें ढाई नंबर में, तीन चीजें दे दी, राउवोल्फिया, डिजिटैलिस और क्लोव। अब जरा यहां देखो, मैं हमेशा बताता हूं पांचवा वाला, ठीक है ना, तो यहां पर क्या है, biological source, chemical constituent and therapeutic efficacy, यही तीन चीजें हैं ही हमारे पास पढ़नी, हर किसी के बारे में हमें यही तीन चीजें पढ़नी है। जैसे क्लोव आ गया, क्लोव हमारे क्वेश्चन में था, ठीक है। और दूसरा क्या था अपने पास, एक था राउवोल्फिया ना, हम्म, देख नहीं रहा कहाँ चला गया, तुम लोगों को दिख रहा है, ये रहा राउवोल्फिया, ठीक है, बाहर से नहीं होगा, जो होगा इसी के अंदर से होगा, ठीक है। और तो जो चीजें हैं उसी के अंदर डिजिटैलिस है एक अपने पास, जो चीजें हैं अंदर से, discuss in brief the role of medicinal plant in national economy. अब ये वाला क्वेश्चन ना, इसमें पार्ट नहीं बनते हैं, इसमें तुम्हें कम से कम एक डाटा मैंने बना करके तैयार किया है, एक डाटा तुम्हें देना पड़ेगा, ठीक है। रोल क्या है इकोनॉमी में, मेनली क्या हमको प्रॉफिट होता है इनसे, तो वो पूरा डाटा तैयार किया है मैंने, तो पूरा पांच नंबर में कम से कम दस प्लांट, जैसे पांच नंबर में आ गया ये, तो हमको एक आइडिया लग गया कि मैक्सिमम ये पूरा एक ही हेडिंग है और ये पांच नंबर में आ सकती है। तो कोई भी अपने ना दस प्लांट्स तैयार कर लो जिनका पूरा डाटा तुम्हें याद हो, ठीक है, किस ईयर में कितना क्या हुआ, कितना उससे प्रॉफिट हुआ वगैरह वगैरह, ठीक है, क्या केमिकल कांस्टेंट होता है, दस याद कर लो, उसका नेशनल इकोनॉमी में उसका रोल अपने आप लिख जाएगा, जो मैंने तरीका अपने लेक्चर्स में दिखाया हुआ है, ठीक है। तो यहां पर क्या है, अच्छा ये देख सकते हो डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया है, role of medicinal plant and aromatic plant in national economy. तो मेडिसिनल प्लांट का पूछ लिया यहां पर नेशनल इकोनॉमी में, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन है अपने पास। आगे आते हैं, explain the basic principles involved in Ayurvedic and homeopathic systems of medicine. पांच नंबर में है, तो प्रिंसिपल्स की बात करनी है हमें यहां पर, तो बेसिक प्रिंसिपल्स तो ये तो अपने सिलेबस में ही है, ठीक है ना, बेसिक प्रिंसिपल्स ही पढ़ने हैं किसके अंदर, आयुर्वेदा, सिद्धा, यूनानी और होम्योपैथी। तो बेसिक प्रिंसिपल मतलब जो हेडिंग है ना बेटा, उसको तो अच्छे से घोट के याद कर लो, क्वेश्चन वही आएगा। अब जैसे मैंने कहा, अगर जैसे जितने क्वेश्चन आ रहे हैं उन सब के बारे में तुम अगर दो दो लाइनें भी लिख पाए, अगर दो दो लाइनें भी लिख पाए तो इमेजिन करो। अब तुम्हें जैसे एक बताता हूं मैं, दो दो लाइनें भी लिख पाए हम लोग, तो देखो बताता हूं मैं तुम्हें जैसे कि क्या कहना चाहता हूं मैं, तुम्हें सारे क्वेश्चन आते हैं, बहुत डिटेल में नहीं आते, तुम उसके बारे में दो दो लाइनें लिख सकते हो। तो दो दो लाइनें लिखने का मतलब क्या है, पहला वाला पार्ट कितना है, छह क्वेश्चन है पांच नंबर के, है ना, छह क्वेश्चन है कितने, पांच नंबर के। अगर तुम्हें हर किसी में दो दो नंबर भी मिलते हैं तो पांच क्वेश्चन में दो दो नंबर के हिसाब से बीस नंबर तो तुम्हारे सीधे सीधे खड़े हो गए तुम्हारे। एक बहुत ही मरी हालत की बात बता रहा हूं, मरी हालत मतलब बहुत ही बेकार कंडीशन की बात बता रहा हूं, तुम्हें इनके बारे में बेसिक बेसिक आइडिया है। तीन तीन चार चार लाइनें लिख के आ गए हो, चार चार तीन चार चार लाइनें, पांच में से तुमको हर किसी में कितने मिल जाते हैं, दो दो दो, बीस नंबर तुम्हारे ये हो जाते हैं। अब देखो तुम्हें और मतलब बहुत बेकार कंडीशन बता रहा हूं मैं उन बच्चों के लिए जो बहुत ज्यादा डरे हुए हैं, जो पढ़ रहे हैं वेल डन वेरी गुड, जो डरे हुए हैं उनका डर निकालने की कोशिश कर रहा हूं मैं। अब देखो जरा, उसके बाद सिक्स के बाद सेवंथ आ गया, ठीक है, एक्सप्लेन प्रिंसिपल आ गया, इसमें से हमें छह करने थे। अब आता पार्ट बी, दस क्वेश्चन है तीन तीन मार्क्स के, दस क्वेश्चन कितने नंबर के हैं, तीन तीन नंबर के। अब देखो पीछे से बीस, और मैं यहां कह रहा हूं तुम्हें मरी हालत में अगर दस क्वेश्चन में तुम सब में एक एक नंबर भी लेके आए, कितना, एक एक नंबर भी लेके आए तो दस नंबर यहां से आएंगे, बीस नंबर वहां से आए और दस नंबर यहां से आए, कितना हो गया तीस नंबर बेटा। और दस नंबर तो इंटरनल के मिल ही जाएंगे, मिलेंगे दस नंबर इंटरनल के कि नहीं मिलेंगे? तो हर मतलब जितने भी तुम्हारे जो मैं कह रहा हूं, जो मैं बात कहने की कोशिश कर रहा हूं, बहुत जरूरी बात है ये, सभी सब्जेक्ट में ये बात अपने दिमाग में सेट कर लो। पांच नंबर का क्वेश्चन है, पूरा नहीं आता, जितना आता है ना दो चार नंबर का, मतलब दो चार लाइनें लिख दो, पांच में से दो दो मार्क्स मिलेंगे, तो पांच क्वेश्चन, अच्छा गड़बड़ कर दिया, फाइव टू टेन हुआ उधर पे, मैंने गड़बड़ कर दिया, ओके सॉरी। तो यहाँ पे हम वापस आते हैं, एक ही गड़बड़ हो गई है। आ, हाँ बच्चे कह रहे होंगे सर ने तो बढ़ा दिया, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे हम बात करते हैं, ये कितना हुआ यहाँ पर दस मार्क्स, ठीक है, सॉरी, ठीक है ना, फाइव टू जा पांच क्वेश्चन है तो फाइव टू जा टेन मार्क्स हुए, ठीक है। अब आगे आते हैं हम लोग, ओके फाइव टू जा टेन हो गया, और दस नंबर ने कहा यहाँ मरी हालत में तुम लोग करके आओगे, दस नंबर यहां से हुए, टोटल अभी तुम्हारे पास कितने इकट्ठे हुए, बीस नंबर, ठीक है, अभी मैं बात कर रहा हूं। फिर तुम्हारे पास बीस नंबर के क्या है, एमसीक्यू और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। बात समझ में आ रही है? अगर वहां से मतलब कि बीस नंबर के हैं, वहां पे अगर तुम सात आठ इस तरह से ले आओ, दस ले आओ किसी तरीके से, वहां पे आधे नंबर कर ले वहां पे भी हम लोग, तो ये तुम्हारे कितने हो जाते हैं, तीस नंबर हो जाते हैं। अब ये मैंने मरी हालत में बोला कि यार ऐसा तो है नहीं कि सारे क्वेश्चन नहीं आते होंगे, कुछ क्वेश्चन अच्छे से भी आते होंगे, उनमें पूरे तीन में से तीन मिलेंगे। तो पास होना बहुत आसान काम है। तुम अगर यहाँ पे तीस नंबर ले आते हो, दस नंबर तो इंटरनल में मिलेंगे मिलेंगे बड़े आराम से, पास हो जाओगे। चालीस नंबर आते तुम पास हो गए। क्लियर है? आओ अब क्वेश्चन डिस्कस कर लें। मैं डर निकाल रहा हूं उन बच्चों का जो डरे हुए हैं। Discuss the present status of pharmacognosy, सीधा आगे क्वेश्चन।
हम्म, हाँ, स्टेटस, ठीक है ना, present status of pharmacognosy, direct question आ गया। इसके बारे में तीन चार लाइनें पांच लाइनें तो याद करी होंगी मेन मेन कि स्टेटस में क्या क्या लिखनी है। टीचर ने चाहे भले या मैंने चाहे भले आठ दस पंद्रह लाइनें एक पेज का लिखवा दिया हो, तुम अपनी स्टेटस में लिखने के लिए छह सात लाइनें तैयार करो, रट डालो अपनी। क्वेश्चन तो डायरेक्ट उठ के आ रहा है ना स्टेटस, तो सात आठ लाइनें लिख डालो, सात आठ लाइनों में तुम्हें बड़े आराम से दो से ढाई नंबर मिल जाएंगे। टीचर अगर तीन नंबर नहीं देता है तो कोई बात नहीं। बातें समझ में आ रही है मैं क्या मैसेज देना चाहता हूं? What is adulteration, ठीक है, अगेन अब देखो यहां पार्ट टूटा हुआ है, ये एक नंबर का है। और describe in brief the adulteration of crude drug with example, ये दो नंबर का है। अब एक नंबर वाले में इसके what is adulteration definition देनी भाई, यहां पे नहीं हमें बहुत ज्यादा बखेड़ा खड़ा करना है, डेफिनेशन देनी है अडल्ट्रेशन होता क्या है। फिर describe in brief the adulteration of crude drug with example, ठीक है ना, ये दो नंबर का है। अब दो नंबर के हिसाब से हमें चार पन्ने नहीं भरने, हमें अडल्ट्रेशन के बारे में बताना है और उसके एग्जाम्पल्स दे देने हैं। तो इतना तो मेरे ख्याल से जब हेडिंग पढ़ोगे, ठीक है, कहां गया अडल्ट्रेशन अपने पास, ये रहा, ठीक है ना, different methods of adulteration of crude drug. तो जब इसमें मेथड्स तो पढ़े होंगे अलग अलग तरीके के, वो सारे याद होंगे। मैं कह रहा हूं अगर उनके नाम भी लिख के आ जाओगे ना तब भी टीचर एक नंबर दे देगा, उनका एक्सप्लेन नहीं करोगे अगर तो, ठीक है ना। तो अब सबके एग्जाम्पल एक एक दे देना है हमको कि किस में किसको मिलाते हैं ना, कि जैसे कि उसमें, आ, मिर्ची में हम लोग ईंट के बुरादे को मिला देते हैं, लाल ईंट के। तो इस तरीके से एक एक एग्जाम्पल दे देना, बस खत्म कहानी। आगे आते हैं, what do you know about the herbal cosmetic. Herbal cosmetic क्या होती है, डायरेक्ट क्वेश्चन की बात कर लें तो अपने पास एक कॉस्मेटिक ये है ना, herbal cosmetic. Low, what do you know about the herbal cosmetic. तो हर्बल कॉस्मेटिक क्या होती है, तो यहां पर क्या आ गया डेफिनेशन। अब तुम कहोगे सर हर्बल कॉस्मेटिक तो हमने एक लाइन में डेफिनेशन दे दी, बट यहां जरा ये देखो, what do you know about, जब इस टाइप क्वेश्चन आता है बच्चा कहता है सर अब क्या, what do you know about herbal cosmetic. Herbal cosmetic तो मेन चैप्टर की थीम थी, अब इसमें क्या लिखे, एक लाइन में डेफिनेशन दे दी हमने दो लाइन में, अब क्या लिखे इसके बारे में, अब कुछ बताता हूं मैं। फिर तुम्हें एक, जब दो लाइन में तुमने इसकी डेफिनेशन दे दी, फिर तुम्हें कहना है फॉर एग्जाम्पल लिख करके इसमें किसी एक का उठा लोगे, चाहे एलोवेरा का एग्जाम्पल दे दोगे, इसके aloe vera, almond oil, lavender oil, olive oil, rosemary oil और सैंडलवुड ऑयल, ये सारे एग्जाम्पल हो गए। फिर नीचे नेक्स्ट स्टेप में आओगे, एक लाइन में डेफिनेशन हो गई, एक लाइन में एग्जाम्पल हो गए सारे, तीसरी लाइन में किसी एक को एक्सप्लेन कर दोगे पूरा, किसी एक के बारे में, एलोवेरा जो तुम्हें याद हो, उसका source, chemical constituent, commercial preparation, therapeutic and cosmetic use, ये बातें लिख दोगे तो तीन पार्ट बने इसके, एक डेफिनेशन, एक में एग्जाम्पल और तीसरे पार्ट में किसी एक को तुमने एक्सप्लेन कर दिया। इस तरह से आंसरिंग होती है। जब क्वेश्चन सीधा सीधा इसका फंस गया, सीधा सीधा हेडिंग का क्वेश्चन है ना ये तो, तो हमारे कोर्स में केवल इतना पढ़ना था हमें। बात समझ में आ रही है? क्लियर है बातें? बहुत ध्यान से मेरे सारे लेक्चर एंड तक देखो, बीच में कब क्या मैं बता दूं समझा दूं कुछ पता नहीं होता, तो सारे लेक्चर ध्यान से सुनना। Write the test of identification of glycosides. Glycosides के टेस्ट देने, यहाँ पे कुछ करना ही नहीं हमें, ठीक है। टेस्ट है ना, तो तीन नंबर का है तो कम से कम दो टेस्ट तो दोगे दोगे भैया, दो दोगे ना कम से कम। जैसे यहाँ पर हमारे पास क्या है, ग्लाइकोसाइड है, तो आइडेंटिफिकेशन टेस्ट, तो इसे कम से कम दो टेस्ट तो देने हैं तीन नंबर में, डेढ़ डेढ़ नंबर के हिसाब से, और तीन याद है तो बहुत अच्छी बात है, काम हो गया फिर तो। एक तो याद होगा ही होगा, है ना। अरे बोलो भाई <laughs> सुन रहा हूं मैं, तुम लोग बोलते हो सुन लेता हूं मैं। Write the biological source and therapeutic use of the following. Biological source और थेरेपेटिक यूज, देखो क्वेश्चन क्या आया है, गोखरू तुलसी ओपियम। क्वेश्चन फिर वही आ गया, biological source and therapeutic efficacy या यूज कह लो, ठीक है ना। तुलसी गोखरू और ओपियम, एक ओपियम आ गया, ठीक है। और अपने पास क्या आ गया, तुलसी और गोखरू, जल्दी दिखता नहीं है बोर्ड पे, गोखरू आ गया, ठीक है ना। तो तुलसी भी होगा यहीं कहीं, निकल गया क्या, चलो तुम लोग देखना, तुलसी है इसमें, ये रहा तुलसी, ठीक है ना। होगा सिलेबस से बाहर से नहीं होगा। अब पूछा क्या गया, डायरेक्ट क्या पूछ लिया गया, बायोलॉजिकल सोर्स, मतलब यही तीन में से कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो वही तीन चीजें याद कर लो। जो मैं अपने लाइव क्लास जो बच्चे ले रहे हैं उनको समझाता भी हूं कि मेन हेडिंग ही हमें याद करनी है बस, उसके अलावा एक्स्ट्रा नहीं करना। मेन हेडिंग करके भी चले जाओगे तो पास हो जाओगे, है ना। चलो आगे आते हैं, ये हो गया define any three of the following. अब देखो डिफाइन बोल रहा है और तीन क्वेश्चन है एक एक नंबर के, अब इसमें क्या करोगे, ज्यादा ज्यादा क्या है, कार्डियोटोनिक, लग्जेटिव है ना, डायूरेटिक, एस्ट्रिंजेंट, कार्मिनेटिव, डिफाइन कर दो, एक एक एग्जांपल दे दो, बस दो लाइन में क्वेश्चन खत्म है ये, ठीक है। इस बार इन्होंने क्या कर दिया, यहां से कर दिया कार्मिनेटिव, कार्डियोटोनिक, ये हेडिंग पकड़ ली इन्होंने यहां से इस बार। बात समझ में आ रही है? तो ये क्वेश्चन चैप्टर नंबर पांच तो वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से घोट के कर लोगे तो कम से कम पंद्रह से पंद्रह से बीस नंबर तो यहीं से ले आओगे तुम लोग। पंद्रह से बीस नंबर का क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत बड़ा चैप्टर है ये। आगे आते हैं, बायोलॉजिकल सोर्स कहेंगे ऑक्सीटोसिक ड्रग, वो ऑक्सीटोसिक उसमें लास्ट में था, ठीक है, चैप्टर नंबर फाइव सही है। Write short short note on any of the two of the following. अब बच्चे कई बार क्वेश्चन करते हैं, सर ये क्वेश्चन आ गया, शॉर्ट नोट अब क्या करें, क्या लिख दें इसके बारे में, दिमाग पड़ता नहीं है, तुम लोग सोचते हो ये लिख दें कहां पाया जाएगा, नहीं भाई कुछ नहीं करना, कोई एक उठा लेते हैं, टर्मरिक, विंका या सेना, ठीक है। तो तो तुम्हें ये पता होना चाहिए कि है किस चैप्टर से। अब टर्मरिक, विंका और सेना, ये यहीं से ही है, देखो सेना, ठीक है ना। तीन नंबर में शॉर्ट नोट लिखना है, तो कुछ नहीं, शॉर्ट नोट में तुम्हें क्या बताना है, ये लग्जेटिव है, लग्जेटिव की डेफिनेशन दे दोगे। उसके बाद इसका बायोलॉजिकल सोर्स, केमिकल कांस्टेंट और थेरेपेटिक एफिकेसी हो गया शॉर्ट नोट। इतना ही, क्योंकि इतना ही हम याद करके गए हैं शॉर्ट नोट में। जब इसके बारे में आ गया तो यही तीन बातें लिखनी है और ये किस कैटेगरी में आ रहा है, बस खेल खत्म। बात क्लियर हो रही है, समझ रहे हो ना किसमें कितना कैसे लिखना है। चलो आगे आते हैं। अब इसी तरह write the therapeutic and cosmetic uses of any of the two of the following. Therapeutic and cosmetic use, sandalwood <coughs> sorry, aloe vera gel और ऑलिव ऑयल। ठीक है, तो यहां पे अगर हम बात करें तो ये रहा अपने पास सैंडलवुड, एलोवेरा जेल और रोजमरी ऑयल। ठीक है ना, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया इसका, थेरेपेटिक यूज और कॉस्मेटिक यूजेस। तो अपने पास क्या है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, explain any two of the following, किसी दो को डिटेल में एक्सप्लेन करना है। आप क्वेश्चन देख लो कितना है यहां पर, डेढ़ नंबर और डेढ़ नंबर, ये क्वेश्चन जरूर देखा करो। तीन नंबर में है, तीन नंबर में एक नहीं है, तीन में से कोई दो एक्सप्लेन करने हैं और एक क्वेश्चन डेढ़ नंबर का है, क्या करोगे? ठीक है ना। अब तुम्हें ये पता होना चाहिए, अच्छा न्यूट्रास्यूटिकल ये किस चैप्टर में था, ये तीनों दिख रहे हैं हमको एक ही चैप्टर से है। अब तुम्हें ये पता होना चाहिए जैसे कि यहां पर क्या हमारे पास न्यूट्रास्यूटिकल्स है, ठीक है, या ओमेगा थ्री फैटी एसिड है। तो यहां पर तुम्हें क्या बताना है, इसका जैसे ब्रीफ इंट्रोडक्शन, ब्रीफ इंट्रोडक्शन कर रखा होगा, होते क्या है ये, किस काम में आते हैं, थेरेपेटिक एप्लीकेशन। अब थेरेपेटिक एप्लीकेशन तो देनी ही देनी है, तो अपने कोर्स में ही है। और इनका ब्रीफ इंट्रोडक्शन, ब्रीफ इंट्रोडक्शन में क्या हो जाएगा, सोर्सेस क्या क्या है, किस काम में आते हैं, ठीक है, और थेरेपेटिक यूज तो अपने पास यहाँ पर हो गया। तो ये दो से तीन बातें बताओगे इनके बारे में और शॉर्ट नोट खत्म। ठीक है ना। डेढ़ नंबर में और क्या लिखोगे, बायोलॉजिकल सोर्स लिख दो, केमिकल कांस्टेंट लिख दो, थेरेपेटिक यूज लिख दो, खत्म। इंट्रोडक्शन में यही हो गया। डिस्ट्रीब्यूशन और लिख दो लिखना चाहते हो तो। क्लियर है बातें? तो ये इस तरह से आंसरिंग करनी है। Write a short note on any of the two of the following, organised and unorganised drugs, chromatography और टेनिन्स। ठीक है, तो यहां पे शॉर्ट नोट है, आप देख सकते हैं यहां पर कितना है, डेढ़ डेढ़ नंबर का है। तो डेढ़ नंबर में हमें इतना लिखना है कि सारी चीजें कवर भी हो जाएं और बहुत लेंदी, मतलब बहुत ज्यादा अगर आता है और टाइम है तो लिखो भर के पेज, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं, मेन क्रोमेटोग्राफी जैसे क्या होती है, इसकी प्रोसेस क्या होती है बेसिक, वो लिख दोगे यहाँ पर, ठीक है ना, उसमें कौन सा अपरेटस इस्तेमाल हो रहा है, ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज ड्रग और टेनिन, है ना, ये तो अपना डायरेक्ट जैसे शॉर्ट नोट आ गया। तो जैसे कि अपने पास हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, फाइटोकेमिकल इन्वेस्टिगेशन, इसके अंदर क्रोमेटोग्राफी पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, और टेनिन अपना यहाँ पे आ जाएगा, हम्म, ये रहा टेनिन। तो टेनिन के बारे में आते ही क्या क्या लिख दो, है ना, occurrence, distribution, isolation, identification test, therapeutic activity and pharmaceutical application, खत्म कहानी। इसमें से सारे लिखने चाहो सारे लिख दो। तो जो हेडिंग्स है ना वही लिखो जो याद करके गए हो, एक्स्ट्रा मत सोचो। क्लियर है बातें? चलो आगे आते हैं हम लोग।
क्रोमेटोग्राफी हो गया। अब जैसे कि जो आता है अपना ये वाला पार्ट, ये वाले पार्ट के लिए जो मैं पहले ही बताया था, इस वाले पार्ट के लिए थॉरो स्टडी, थॉरो स्टडी मतलब कुछ बेसिक बातें जो पढ़ते पढ़ते हैं, जैसे कि फार्माकोग्नोसी टर्म किसने दी, अब ये तो पता होना चाहिए, फार्माकोग्नोसी पढ़ रहे हो, ठीक है ना। Which of the following is unorganised drug, unorganised drug के तुम्हें एग्जांपल याद होने चाहिए कि बेसिक होता है क्या organised unorganised. Which of the following crude drug contain alkaloid, उसका एग्जांपल से क्वेश्चन आ गया। मतलब ये क्वेश्चन वो है जहाँ तुमको डायरेक्ट तो नहीं है मैं कहूँगा, लेकिन हाँ अगर थोड़ा सा दिमाग से पढ़ लिया है तो इजीली आंसर इसके कर सकते हो, है ना। <laughs> कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। Which are the following is diuretic. अब डायूरेटिक में जैसे अब मान लो ये, चलो ऊपर वाला मान लिया एग्जाम्पल अपने नहीं दे रखे हैं, अल्कोलॉइड यहाँ फंस गए तुम लोग। अब जैसे डायूरेटिक वाला पार्ट है ये, पुनर्नवा, एफेड्रा, एपेक्वाना और वसाका, तो यहाँ पर तो तुम्हें ये क्वेश्चन आना ही चाहिए। क्यों, क्यों आना चाहिए? जैसे कि यहाँ पर क्या है हमारे पास, डायूरेटिक है, तो पुनर्नवा यहाँ पर तो दिया ही हुआ है। मैंने कहा ना सिलेबस, मैं बात कर रहा हूँ कि सिलेबस याद होगा तो भी काम हो जाएगा, तो डायरेक्ट पुनर्नवा यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। और फार्माकोग्नोसी पढ़ रहे हो, किसने टर्म दिया वो नहीं पता, यानी कि हमारे पास एक क्वेश्चन ये बनता है, हमें आना ही आना चाहिए। Who coined the term nutraceuticals, ये थोड़े से क्वेश्चन ऐसे हैं कि आप जब पढ़ते हैं तो टीचर या जैसे मैंने भी बताया होगा कि इसने किसने दिया, तो कहीं ना कहीं जब किसी खास साइंटिस्ट, हर किसी को तो हम लोग देते नहीं है, किसी खास साइंटिस्ट का नाम बता रहे हैं अगर, तो उसको याद कर लेना है तुम लोगों को। The main chemical constituent of garlic, अब ये तो पता होना चाहिए गार्लिक का मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट, क्योंकि केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट तो गार्लिक लहसुन है, इसका तो पता ही, मतलब अब गार्लिक का क्यों तो पता ही होना चाहिए, हमारे रोजमर्रा की जिंदगी में आता है ये, लहसुन लगभग रोज ही खाते हैं, अदरक रोज ही खाते हैं, तो इनका मेन, सबसे मेन तो पता ही होना चाहिए, एक जीके का क्वेश्चन बन सकता है ये, ठीक है ना। Which of the following is not Ayurvedic formulation, cream, gutika, आसावा, भस्मा। अब ये बड़ा इससे सिंपल और क्या लोगे, ठीक है। Which the following is organised drug, उधर अनऑर्गेनाइज्ड आ गया या ऑर्गेनाइज्ड आ गया, उसका एग्जांपल आ गया। तो यहाँ से अगर हम देखें मोटा मोटा तो ये क्वेश्चन पता होना चाहिए, ठीक है। ये बहुत टफ नहीं है, चलो मान लेते हैं नहीं पता है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट हेडिंग से आया हुआ है, न्यूट्रास्यूटिकल पार्ट कराया हुआ है, इसमें बताया हुआ है, यानी कि दो तीन क्वेश्चन ये हो गया हमारे पास, ठीक है। मैं वो लेके जा रहा हूँ, ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है, असावा भस्मा इसमें दे रखा है कौन कौन से अपने पास, ठीक है। ऑर्गेनाइज्ड ड्रग, चलो मान लेते हैं कि नहीं पता, मैं उस कंडीशन लेके चल रहा हूँ, बस सिंपल है, बट ये बस मैं वो कंडीशन लेके चल रहा हूँ कि हमको जो मैं बता रहा हूँ कि इतना भी कर लोगे तो चालीस नंबर बड़े आराम से रखे हुए हैं, और इंटरनल तुम्हारे दस नंबर मिल ही रहे होंगे, तो चालीस और दस मिलकर पचास साठ नंबर तुम्हारे हो जाएँगे सौ में से, तो पास करना बहुत आसान है। Who is the father of homeopathy, लो अब ये क्वेश्चन तो भाई आयुर्वेद के फादर, होम्योपैथी के, यूनानी के फादर, ये तो कॉमन सा क्वेश्चन है, हमें याद होने चाहिए। <coughs> Sterile thread use to tie up a blood vessel is known as, direct question आ गया है ना, जो थ्रेड जो टाई अप बांधने काम आती है ब्लड वेसल को, डायरेक्ट क्वेश्चन है ये। तो पीछे तीन चार थे, पाँच छह क्वेश्चन ये हो गए, ठीक है। फिल इन the blanks की अगर हम बात करें अगर हम लोग फिल इन द ब्लैंक्स की बात करें तो ये देख रहे हो, मतलब 50% question fill in the blanks objective में भी ना डायरेक्ट क्वेश्चन से आया हुआ है। Substitution using the exhausted drug is a type of dash adulteration. अब तुमने अडल्ट्रेशन अच्छे से पढ़ रखा है तो जब हम एग्जॉस्टेड ड्रग टर्म पक्का दिमाग में होगी, ठीक है, तो, तो अच्छी बात है, नहीं है चलो कोई बात नहीं। मैं फिर से उसी बात पे आता हूं कि डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया हमारी हेडिंग से। There is a class of drug which are use to treat high BP, है ना, हाई बीपी को ट्रीट करने के लिए। अब हाई बीपी के लिए चले जाओगे, आ जाओ भाई। अब हाई बीपी जैसे एंटी हाइपरटेंसिव है, ठीक है ना, जिसके अंदर क्या आते हैं राउवोल्फिया, तो यहां पर क्या आ जाएगा, हाई बीपी एंटी हाइपरटेंसिव हो गए, ठीक है। डायूरेटिक्स भी बीपी को कम करते हैं, बट यहां पर लिखा हुआ है क्लास कौन सी है ये, एंटी हाइपरटेंसिव, लिख दोगे इसको, ठीक है ना, डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया ये, ओके हम्म, ठीक है। अब हाई बीपी ये आ गया। Dash is a combination of living beneficial of bacteria and yeast that naturally live in our body. Dash is, dash are the combination of living beneficial bacteria. अब ये अगर तुमने न्यूट्रास्यूटिकल वगैरह वाला पार्ट पढ़ रखा है तो इसको कर ले जाओगे, चलो मान लिया उसको डिटेल में नहीं पढ़ रखा है। Absorbent cotton is an epidermal hair of the seed of the species. अब ये तो सोर्स डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया ना, एब्जॉर्बेंट कॉटन पढ़ रहे हो तो उसका सोर्स वगैरह तो पढ़ते ही हैं हम लोग, क्वेश्चन डायरेक्ट है। Cinchona is an dash drug, है ना, सिंकोना डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया। सिंकोना क्या है हम सबको पता है, सिंकोना बेसिक पता ही है, एंटी मलेरियल होता है, तब भी मैं तुम लोगों को दिखा देता हूं। एंटी मलेरियल में कौन आ गया, सिंकोना कैसा हो गया, एंटी मलेरियल। डायरेक्ट क्वेश्चन है ये, मैंने कहा सिलेबस भी याद है तो, और बेसिक बेसिक आता है तो 40 से 50 नंबर खींच ले जाओगे, लेकिन पूरा आना चाहिए, ठीक है ना। बेसिक बेसिक भी पढ़ के जाओगे अगर। और एक, ओ, क्या आगे आते हैं, gold beater skin test is done for the identification of. अब गोल्ड बीटर ठीक है मान लिया, सिलेबस मतलब सिलेबस में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन जब हम पढ़ते हैं तो मैंने भी इसको अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, तो पक्का ये बात आती आती है। तो ये कहीं ना कहीं टीचर बड़ा फोर्स देके पढ़ाता है इन सब बातों को। ये सब वो क्वेश्चन है जब टीचर पढ़ाएगा या मैंने पढ़ाए होंगे तो कहीं ना कहीं फोर्स दिया होगा, ये ऐसी ऐसी चीजें होती हैं। गोल्ड बीटर्स के बारे में मैंने बताया था कि उसमें आंतों के बारे में मैंने बात भी की थी और एक बात बोली थी, शायद तुम लोगों ने लेक्चर देखा होगा कि हम लोग जो बर्फी वगैरह खाते हैं जो उसकी परत होती है वो किसकी होती है, ठीक है ना। Tea leaves are obtained from the plant, low direct question आ गया ये टी लीव्स, है ना। Withania somnifera belongs to family, Withania somnifera direct question आ गया। इन हिंदी सिनेमन नोन एज, अब ठीक है सिनोनिम आ गया, यहां पर इसका क्या देना हमें, सिनोनिम। तो सिनोनिम 2 3 4 जो भी याद रखे हैं कोई भी एक यहां लिख सकते हो, डायरेक्ट क्वेश्चन है एक। Shark liver is a source of dash vitamin, तो शार्क लिवर ऑयल किस विटामिन का सोर्स है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं शार्क लिवर हम लोग पढ़ते भी हैं, नहीं पता तो कोई बात नहीं। अब मैं मोटी मोटी बात करूं, अगर जो डायरेक्ट क्वेश्चन आ रखे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 फिर आ जाते हैं नौ, दस, ग्यारह, बारह। मैंने कहा ना कम से कम से कम दस क्वेश्चन यहां से कर ले जाओगे, जो मैं गिना रहा था कि जो मैं अपना फंडा बता रहा हूं कि जो पांच पांच नंबर के हमारे पास फाइव, अच्छा छह क्वेश्चन आते हैं ना। देखो वहां पे फिर आंकड़ा गलत हो गया, कोई बच्चा ने कमेंट भी कर दिया होगा अब तक कि सर इतना नहीं इतना, ठीक है ना। तीस नंबर का होता है ना ये, ठीक है ना। फिर थ्री इंटू टेन, ये भी थर्टी नंबर का, तैतीस साठ, और फिर एक नंबर के बीस क्वेश्चन, तो कितना हो गया ये अस्सी। अब देखो मैं क्या कह रहा हूं, इस तीस में से तुम लोग सिक्स है ना, छह छह नंबर के, मतलब पांच छह क्वेश्चन है पांच पांच नंबर के, तो छह क्वेश्चन में इंटू टू कर दें, सिक्स इंटू टू, ये छह क्वेश्चन है, इसमें अगर दो दो नंबर भी लेके आते हो पांच पांच में से, तो कितना हो गया बारह। इनमें से तुम एक एक ही ले आओ केवल, दस क्वेश्चन है इंटू वन, क्वेश्चन की क्वांटिटी बता रहा हूं, ये क्वेश्चन, ठीक है ना, ये मार्क्स, ठीक है, इसमें एक एक नंबर भी लेके आते हो, कितना हो गया दस हो गया। यहां से अगर तुम दस लेके आते हो वन में से वन, तो ये कितना हो गया तुम लोग देख सकते हो तीस से बत्तीस। ये मैंने वो मरी हालत बताई है, मरी हालत, ये मत कहना कि सर मैं डिमोरलाइज नहीं कर रहा, मैं ये उन बच्चों की बात बता रहा हूं कि बत्तीस नंबर तो यहां आ गए, अगर तुम इंटरनल अपने अंदर आठ नंबर भी ले आए तो बत्तीस और आठ चालीस पास हो जाओगे। और जो फिर पढ़ रहे हैं बच्चे वो तो फोड़ ही देंगे धुआंधार, तो डरना नहीं है। ये बात सिर्फ मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि बहुत बच्चों के उससे मैं कॉल आ रही है कि सर आती हैं कि पेपर तैयारी कैसे करें, डर लग रहा है ये वो, तो मैं बेटा बता रहा हूं कि बेसिक भी पढ़ लेके चले जाओगे तो पास हो जाओगे, ठीक है, क्लियर है। तो ये हमारा किसका डिस्कशन हो गया, ये हमारा डिस्कशन हो गया यूपी का दो हज़ार बाईस का ही है, ये भी दो हज़ार बाईस का ही है। अब हम किसका डिस्कशन करेंगे, महाराष्ट्र का। क्लियर है, चलें स्टार्ट करें। चलो फिर कहानी वही है, जैसे ये तीस नंबर का क्वेश्चन है हमारे पास, write biological source, chemical constant and uses of belladonna and ephedra, direct question आ गया। अब ठीक है, बाबा पीछे नहीं जाऊंगा। Explain pharmacological classification of crude drug with merits and demerits. यहां पर क्या करना है, क्रूड ड्रग का क्लासिफाई, क्लासिफिकेशन कर देना है, ठीक है ना, merits and demerits of crude drug with classify करना है। अभी क्वेश्चन कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये क्या दे दिया मेरिट डीमेरिट, पढ़ा होगा ना। तब यहां पर एक काम कर लेते हैं, इसको मैं बीच की कुछ चीजें गायब कर देता हूं, जिससे कि ओके, एक इसको गायब करते हैं, एक इसको गायब करते हैं, हो गया क्या, नहीं, एक इसको गायब करते हैं, एक इसको गायब करते हैं, तो हम डायरेक्ट अब जंप कर पाएंगे, ठीक है।
आते हैं। अब देखो क्या था मैं फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, तो देखो यहाँ पर तुम लोगों ने देखा ही होगा, ये जो हम लोगों ने क्लासिफिकेशन पढ़ा हुआ है, यहाँ पर इनकी मेरिट्स एंड डीमेरिट्स तो साथ में लिखी होंगी। तो क्वेश्चन यहाँ कहीं ना कहीं थोड़ा सा लेंदी हो गया, क्लासिफाई कर देना इनको कि इस तरह से हमने क्लासिफाई कर दिया, अल्फाबेटिकल, टैक्सोनॉमिकल, मॉर्फोलॉजिकल, और सबके मेरिट्स और डीमेरिट्स साथ में लिख देने हैं। मेरिट्स और डीमेरिट्स तो टीचर ने तुमको कराई होंगे, ठीक है ना। महाराष्ट्र क्वेश्चन हमने लास्ट टाइम भी देखा था, Pharmaceutical Chemistry का थोड़ा टफ था, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को कुछ आसार लग रहे हैं, देखते हैं क्या होता है, ठीक है। Write any four method of अच्छा, which parameter are consider for the evolution of crude drug, कौन से पैरामीटर हम लोग कंसिडर करते हैं एवोल्यूट करने के लिए, ठीक है ना। पैरामीटर्स की बात आ गई। Write any four methods of adulteration and substitution. अब which parameter are consider for the evolution of the crude drug, crude drug को एवोल्यूट करने के लिए हम कौन से पैरामीटर्स का इस्तेमाल करते हैं। पैरामीटर समझ रहे हो कि कोई ड्रग है मेरे पास, वो सूखा है या क्या है, किस तरीके से हम जांचेंगे कि हाँ ये सही है या गलत है, है ना, वो पैरामीटर्स लिखने होते हैं यहाँ पर। अगर मान लो एक बार को वो याद नहीं भी है, ठीक है, तो तुम्हें कम से कम write any four methods of adulteration and substitution. तो ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, अडल्ट्रेशन सब्स्टिट्यूशन वाला ये डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया, ठीक है ना। तो पैरामीटर वाली बात एक बार हो सकता है कुछ बच्चे कंफ्यूज कर जाए, लेकिन मेरे को पता है जब पढ़ोगे तो पैरामीटर पक्का पढ़ा होगा, ठीक है। आगे आते हैं, define alkaloids and volatile oil. अब सीधे सीधा डिफाइन करने को दे दिया अल्कलॉइड और वोलेटाइल ऑयल को। Explain the test which perform for the identification of anthraquinone glycosides and tropane alkaloids. अब यहां पर इन्होंने क्या कर दिया कि चीजों को थोड़ा सा स्पेसिफाई किया। अब ट्रोपेन अल्कलॉइड्स है और एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स है, नाम दे दिया। तुम लोगों का जर्नल भी याद है कि अल्कलॉइड के लिए टेस्ट करना है हमको, तो अल्कलॉइड का टेस्ट लिख दो, एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड का टेस्ट लिख दो, ठीक है ना। अब यहां पर चीजें कहीं ना कहीं मैं देख रहा हूं डायरेक्ट ना आकर के थोड़ा सा और स्पेसिफाई किया गया है, तो कहीं ना कहीं यहां पर चीजें थोड़ी सी पढ़नी पड़ जाएंगी। लेकिन हाँ, पूरा थॉरली पढ़ के भी जाओगे, जैसे मैंने बताया अल्कलॉइड के बारे में जानते हो, वोलेटाइल ऑयल के बारे में जानते हो, explain the test which perform for identification of anthraquinone glycoside, यानी कि यहां पर कहीं ना कहीं कंफ्यूज किया गया। अगर तुम ग्लाइकोसाइड्स के और अल्कलॉइड्स के टेस्ट भी लिख दोगे तो भी काम हो जाएगा, ठीक है ना। आगे आते हैं, डिफाइन ऑक्सीटोसिक, डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया। Explain ergot cycle with diagram. अब हो सकता है कुछ बच्चों ने ये साइकिल ना पढ़ी हो एर्गोट की, ठीक है ना, कुछ बच्चों ने साइकिल ना पढ़ी हो एर्गोट की, बट ऑक्सीटोसिक पक्का पढ़ा होगा, ठीक है ना। एर्गोट साइकिल एक्चुअली उसी के अंदर आ जाता है, ठीक है, जब उसका प्रोसेस पढ़ते हैं तो एर्गोट की साइकिल आती है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ऑक्सीटोसिक तो पढ़ा है, कुछ बच्चे एर्गोट साइकिल शायद ना पढ़े हो, लेकिन जब बच्चा पढ़ रहा होगा वो तो पढ़ के जाएगा, नो डाउट, ठीक है ना। यहाँ पर डायग्राम वगैरह रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एटलीस्ट तुमको ये डेफिनेशन, ये क्वेश्चन तुम्हारा पूरा तो नहीं जाएगा ना, गड़बड़ तो नहीं होगा। डेफिनेशन अगर एक नंबर की है तो यहाँ एक नंबर तुम्हें मिल ही जाएगा, इनकेस अगर ये छोड़ते हो तो, बट कहीं ना कहीं अब ये बात तुमको समझ में आ गई है, कहीं ना कहीं पेपर सामने है कि यार ये एर्गोट साइकिल अब इंपॉर्टेंट है, पूछी जा चुकी है तो फिर आ सकती है, ठीक है ना, ये बातें ध्यान रखनी है। ये फिर बता रहा हूँ, ये पेपर डिस्कस कर रहा हूँ कहीं ना कहीं तुम्हारे लिए previous year के आए हुए पेपर हैं, तो अगेन इस बार के लिए भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, कुछ चीजें रिपीट होने की संभावना रहती है, ठीक है। Explain the basic principle involve in Ayurvedic and homeopathic system of medicine. Direct question आ गया बेसिक प्रिंसिपल, तो यहाँ तो कम से कम डायरेक्ट पाँच नंबर, देखो कहीं पाँच नंबर मारोगे कहीं एक नंबर मारोगे, कहीं ना कहीं चीजें बैलेंस हो जाएँगी। पाँच नहीं मारोगे तो यहाँ कम से कम चार तो मारोगे, क्योंकि प्रिंसिपल तो पढ़ के जाओगे जाओगे। <coughs> Define laxative, write the chemical test for laxative बताना है, टर्मरिक और एसोफाइटिडा, इनका केमिकल टेस्ट बताना है किसका, टर्मरिक और एसोफाइटिडा केमिकल टेस्ट। ओके, तो अब तुमको यह देखना है कि टर्मरिक और एसोफाइटिडा के अंदर क्या पाया जाता है। अब यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन आ गया, ठीक है, यानी कि समझो बात को, ये क्वेश्चन फिर से मैं कहूँगा आ, तरीका सही है। अब जैसे कि तुमको यहाँ पर यह पता होना चाहिए कि जो टर्मरिक है और दूसरा क्या था एसोफाइटिडा, उसके अंदर क्या पाया जाता है, अल्कोलाइड है कि टर्पिनॉइड है, ग्लाइकोसाइड है, वोलेटाइल ऑयल है कि टैनिन है कि रेजिन्स है, और जो उसके अंदर पाया जाता है उसका तुम लोग टेस्ट यहाँ दे दोगे। बात समझ में आई? क्वेश्चन तो यहीं से आएगा, ठीक है, बट डायरेक्ट ना आकर के थोड़ा सा इन्होंने ट्विस्ट किया है, है ना, पेपर को समझने का तरीका इसलिए बता चल रहा हूँ मैं। तो टेस्ट क्योंकि हमारे पास यहीं पर ही है, तो जाहिर सी बात है जो टर्मरिक और एसोफाइटिडा है उनके अंदर कुछ ना कुछ ये पाए जाते हैं। जो एग्जाम्पल हम लोग तुम लोगों ने पढ़े होंगे जब इसके यहाँ पर कि occurrence, distribution, isolation, identification test, therapeutic activity and pharmaceutical application of alkaloid, terpenoid, glycoside, volatile oil और टेनिस एंड रेजिन, ये किन किन के अंदर पाए जाते हैं। एग्जाम्पल अगर पता होंगे तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो फिर यहाँ समस्या खड़ी हो जाएगी, ठीक है ना। ओके, बात समझ में आई इस क्वेश्चन को कैसे पकड़ना था? देख के ऐसा लग रहा है कि यार टर्मरिक और एसोफाइटिडा तो है ही नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे दो इन्होंने, अच्छा यहाँ पर एक चीज और करते हैं ये लोग, अपना जो पीछे हम लोगों ने देखा जो यूपी वाला पेपर था ना, उसमें एक चैप्टर का था उसी चैप्टर का क्वेश्चन रखते हैं। यहाँ पर क्या किया, लग्जेटिव एक कर दिया, अच्छा नहीं फिलहाल एक ही का ही है, और केमिकल टेस्ट, ठीक है, ठीक है, ये लग्जेटिव एक कर दिया, लग्जेटिव यानी कि लग्जेटिव उठा दिया चैप्टर नंबर फाइव से और ये उठा दिया चैप्टर नंबर फोर से, तो ये दो चीजों को, दो चैप्टर को कंबाइन कर देते हैं। तो तुमको ये पक्का सोचना है कि ये जो टॉपिक है, ये जो क्वेश्चन है, ये किस चैप्टर से है। अगर ये डिसाइड नहीं कर पाए फिर समस्या हो जाएगी। ये क्वेश्चन किस चैप्टर से है ये आना चाहिए पकड़ में। आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, दस क्वेश्चन है, तीस वाले नंबर वाले तीन तीन नंबर का। फिर वही define pharmacognosy, write the name of scientist who describe the method of extraction. अब यहाँ पर थोड़ा सा मानता हूँ बात में साइंटिस्ट की बात कि तुमको शायद थोड़ा सा दिक्कत लग सकता है कि एक्सट्रैक्शन वाले साइंटिस्ट का नाम ना पता हो, तो साइंटिस्ट का नाम यहाँ पर एक बार को हो सकता है ना पता हो, ठीक है ना। Also explain the Galenicals pharmacy. अब गैलेनिकल फार्मेसी कहीं ना कहीं नाम तो आता ही है जब पढ़ते हैं कि गैलेनिकल्स क्या थे, क्या किया था उन्होंने, तो हो सकता है एक बार को कुछ बच्चे ऐसे हों जिन्होंने केवल यही पढ़ के गए हों, तो एक नंबर तो यहाँ मिलेगा ही मिलेगा, बाकी एक नंबर का ये है, एक नंबर का ये है। जो बच्चे डिटेल में जा रहे हैं वो अंदर गए होंगे, ठीक है ना, तो कुछ पार्ट उनको मिले होंगे, कुछ पार्ट नहीं मिलेंगे, कोई बात नहीं, एक नंबर तो आएगा ही अपना पास यहाँ पर, ठीक है ना, क्वेश्चन पूरा छूटेगा नहीं। Define the herbal formulation, direct question आ गया, write two example of herbal solid dosage form, give therapeutic application of garlic, ठीक है ना, therapeutic application of garlic. Question garlic वाला कहां से आ गया, यहां से आते हैं हम लोग, हर्बल का यहां से आ गया, ठीक है, और ये रहा हर्बल। देखो यहां पे थोड़ा सा ये जो पार्ट है महाराष्ट्र का जो पेपर आ रहा है वो बच्चे थोड़ा ध्यान रखें, यानी कि दोनों टाइप के पेपर हैं। और ये बच्चे, अच्छा मैं एक चीज और बता दूं, कुछ बच्चों को कंफ्यूजन है, ये पेपर ना ऑल ओवर इंडिया के इसी टाइप से आएंगे, इजी हार्ड का मिक्सचर भी हो सकता है, टफ भी हो सकता है, जैसे महाराष्ट्र का टफ नहीं है बट थोड़ा सा दिमाग लगेगा, ठीक है। जो यूपी का पेपर था कंपेरेटिव डायरेक्ट आ गया था तो वहां पे आसान लग रहा था, ठीक है ना। तो अब जैसे यहां पर क्या है, कॉमर्शियल प्रिपरेशन है, और दूसरा क्या बोल दिया इन्होंने, मैं एक बार क्वेश्चन देख लेता हूं जो कि तुम्हें समझा सकूं मैं। Give the therapeutic application of garlic, garlic ये चला गया चैप्टर नंबर फाइव में, सिलेबस है ना तुम लोगों के पास। Define herbal formulation, herbal formulation क्या होता है डिफाइन कर दोगे। Write two examples of herbal solid dosage form, तो ये तो क्वेश्चन तुम्हारे दो मार्क्स फटाक से हो गए, ठीक है। हर्बल कॉस्मेटिक है यहाँ पर, तो हमारे पास जो हर्बल प्रिपरेशन है, ठीक है, उसके बारे में बताओगे, उसके दो सॉलिड डोजेस फॉर्म के बारे में बता दोगे। और अच्छा नहीं, यहाँ पर नहीं, सॉरी गलत हो गया, ये हर्बल फॉर्मुलेशन, वही मैं कहूँ कुछ गड़बड़ चल रहा है, ये है हर्बल फॉर्मुलेशन, ठीक है ना। इसके अंदर काफी सारी चीजें हैं, सॉलिड डोज के फॉर्म में आ गया। अब थेरेपेटिक जो गार्लिक की बात चल रही थी वो यहां से आ जाएगा, गार्लिक यहां कहीं होगा अपना, हम्म, कहां गया गार्लिक, हम्म, ठीक है, गूगल गार्लिक मिला किसी को? चलो मैं कह रहा हूं यहाँ पे दिख नहीं रहा मेरे को, अगर यहाँ पर है तो अच्छी बात है, दिख नहीं रहा मेरे को, और नहीं है तो भी गार्लिक सबको पता है, लहसुन के दो तीन तो यूज तुम लोग दे सकते हो, थेरेपेटिक यूज बहुत सिंपल सा था, लेकिन यहां पर गार्लिक नहीं दिख रहा। चलो मैं देख लूंगा उसको कि गार्लिक कहां पर है, और हो सकता है क्योंकि हम लोग इन्होंने हर्बल फॉर्मुलेशन है तो हर्बल फॉर्मुलेशन में ही हम लोग गार्लिक को भी इंट्रोड्यूस करेंगे, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन ये पूरा इसी चैप्टर से आ गया है, वहां से ना पूछ करके यहीं से बात आ गई है इसकी। आगे आते हैं, explain and write the significance of ash value and the extractive value. ये बातें हम लोग कहां पढ़ते हैं, ये बातें हम लोग पढ़ते हैं तुम्हारा इसमें, ऐश वैल्यू, एक्सट्रैक्टिव वैल्यू, ये बातें हम लोग कुछ यहां पढ़ते हैं इवोल्यूशन ऑफ क्रूड ड्रग में, ठीक है ना। ऐश वैल्यू और एक्सट्रैक्टिव वैल्यू डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है, बट हाँ इसके अंदर ये बातें आती हैं। अगर एक एक थोड़ा सा भी अगर ब्रीफ पढ़ा हो और थोड़ा सा भी दिमाग में अगर हो तो उसको क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। उसका अगर डिफाइन भी कर दोगे तो कम से कम तुम्हारा जो क्वेश्चन है वो खाली नहीं जाएगा, है ना। अभी मैं यहां पे कोई चीज एक्सप्लेन नहीं कर रहा कि इसको कैसे लिखना है। आगे आते हैं, define surgical dressing, direct question आ गया। State the ideal requirement of surgical dressing, direct question है ये तो। आइडियल रिक्वायरमेंट पता ही है क्या होता है, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आइडियल रिक्वायरमेंट तो पढ़ते ही हो, है ना। इजीली मिलना चाहिए, सस्ता होना चाहिए, इरिटेशन नहीं करना चाहिए, है ना। और क्या कहते हैं सर्जिकल ड्रेसिंग है ना, मतलब चोट पे लगे तो इरिटेशन नहीं करना चाहिए, और उसकी <coughs> कुछ और प्रॉपर्टीज होती हैं, स्टेराइल होना चाहिए, ये तमाम बातें इसकी होती हैं, ठीक है। ये सिंपल क्वेश्चन था। State the therapeutic application of ipecac artis, uh, artemisia and ephedra. Therapeutic application of artemisia and ephedra, देखें जरा थेरेपेटिक एप्लीकेशन, हम्म, कॉस्मेटिक आ गया, थेरेपेटिक एप्लीकेशन, अच्छा यहां पर ये आ गया। अच्छा ये गार्लिक देखो, गार्लिक यहां पर है ये, ठीक है ना। थेरेपेटिक एप्लीकेशन ऑफ गार्लिक, मैंने कहा ना है कोर्स सही है ना, मिलता नहीं है कई बार, कोई बात नहीं। अब यहां पर हम आ जाते हैं जैसे कि हम्म, सेना, डिजिटलिस, कोरिएंडर, फेनल, कैटेचू, आईपेक, कोहाना, ठीक है ना। और क्या था देख लें जरा थेरेपेटिक, तो आईपेक, आर्टेमिसिया एंड एफेड्रा, ठीक है ना। तो यहां पर जो अपने पास, ठीक है, ये थोड़ा बोर्ड बड़ा हो जाता है, एकदम से देख नहीं पाता हूं मैं। तो यहां पर है ना थेरेपेटिक एफिकेसी, वही थेरेपेटिक एप्लीकेशन में आ जाता है। तो और कहाँ चला गया अपने पास, एक और था सेना, डिजिटलिस, एफेड्रा, ठीक है ना। क्वेश्चन देखो होगा सब यहीं से ही, कुछ बाहर से नहीं होगा, मिलेंगे सब यहीं पे, ठीक है। वो तीसरा दिख नहीं रहा, आर्टेमिसिया ये रहा, ठीक है। क्वेश्चन सब यहीं से होंगे। अच्छा यहां पर एक और चीज है जो मैं यहां देख पा रहा हूं कि अपने पास यहां पर ऑप्शंस नहीं है महाराष्ट्र वाले पेपर में, यूपी वाले पेपर में था, तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कंपैरेटिव यूपी से किया जाए उस, उस पेपर से, तो कहीं ना कहीं ये पेपर थोड़ा सा टफ माना जाएगा। लेकिन हाँ अभी भी मैं ये बात मैं कहता हूं, थोड़ा तो पढ़ना ही है, जो बच्चे पढ़ रहे हैं वेल डन, बहुत अच्छी बात है। अगर एक बार भी पूरे, पूरे कोर्स जो हेडिंग्स है अपनी उसका थोरो, थोरो स्टडी कर लेंगे, एक बार में उसका डेफिनेशन भी याद करते हुए चलेंगे, तो भी उसके बारे में चार चार लाइनें याद करते हुए चलेंगे, तो भी क्या करोगे, पूरा इजीली पास हो जाओगे। आगे आते हैं, Write uses of spirulina and prebiotics, direct आ गया क्वेश्चन ये, ठीक है। Spirulina and prebiotics, prebiotics and spirulina use आ गया डायरेक्ट। तो अब जो क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं बेटा उसमें तो डायरेक्ट मतलब ये क्वेश्चन आप ये तो यूज करके जाओगे थेरेपेटिक एप्लीकेशन में तो यूज में आ जाएगा, इनमें तो मतलब मान के चलोगे तीन तीन नंबर पूरे पूरे मारने हैं तुमको, है ना, तीन नंबर पूरे पूरे मारोगे तो कम से कम तीन तीन नंबर वाले से पाँच क्वेश्चन भी कर लिए तुमने सपोज, तो थ्री इंटू फाइव पंद्रह क्वेश्चन खटाक से ही होंगे, पांच पांच नंबर के दो क्वेश्चन भी पूरे कर लिए तो दस, तो दस क्वेश्चन यहाँ आते ही कितना हो गया पच्चीस। तो मैं ये कहना चाहता हूं पास होना बहुत आसान है, ठीक है। अगर जो पूरा सिलेबस को भी हेडिंग को भी अच्छे से प्रिपेयर करके जाओगे तो पास होना बड़ा आसान है, डरना नहीं है बिल्कुल भी। Differentiate between antiseptic disinfected with example, ठीक है, organise unorganised crude drug with example, same question repeat हो रहे हैं। Define nutraceutical and antioxidant, also give their therapeutic application. फिर वही मतलब अब ये सारे क्वेश्चन यहाँ देख सकते हैं हम लोग, ये सारे क्वेश्चन डायरेक्ट आ गए हैं। ये कहीं ना कहीं डेढ़ नंबर का होगा, ये भी कहीं ना कहीं डेढ़ नंबर का होगा, दो क्वेश्चन है इसके अंदर, ये तीन नंबर का होगा। क्या है इसमें डिफाइन न्यूट्रास्यूटिकल एंटी डिफाइन करना, also give their therapeutic application. Direct question आ रहे हैं बेटा, ये क्वेश्चन तो बिल्कुल मतलब छोड़ने ही नहीं है। थेरेपेटिक एप्लीकेशन ऑफ न्यूट्रास्यूटिकल और दूसरा क्या था एंटीऑक्सीडेंट, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन तो डायरेक्ट उठ के आ रहे हैं तुमको, तो डायरेक्ट उठ के आने वाले क्वेश्चन ठीक है मान लिया मैंने कुछ चीजें आएंगी, लेकिन कम से कम चालीस से पचास क्वेश्चन मार्क्स के क्वेश्चन ऐसे होंगे जो डायरेक्ट आएंगे, डायरेक्ट तुम लिखोगे तो नंबर नहीं कटेंगे उसमें तुम्हारे। Define medicinal and aromatic plant, state the role of, पूरा क्वेश्चन आ गया medicinal and aromatic plant in their national economy, तीन नंबर में है तो डिफाइन करोगे कहीं ना कहीं एक नंबर में, तो दो नंबर का बचा, दो नंबर के हिसाब से छह सात तुमने जो याद कर रखे होंगे प्लांट्स उनके बारे में बता दोगे कितना कितना डाटा है, कितना कितना रुपया आया इनसे। Write the method of preparation of Arishta and Gutika, direct question आ गया मेथड ऑफ प्रिपरेशन से उठ करके, ठीक है। Write the biological source uses of lavender oil and sandalwood oil, biological source and uses, uses में एक ही है हमारे पास क्या, थेरेपेटिक यूज, यूज में एक ही आता है अपने पास क्या, थेरापेटिक यूज। तो ओके, ये लेवेंडर ऑयल आ गया यहाँ पर, ठीक है ना, और सारी चीजें यहाँ पर हैं, है ना। यहाँ पे क्या है, कॉस्मेटिक यूज है, तो अच्छा यहाँ पे कॉस्मेटिक यूज है, therapeutic and cosmetic use, use बोला है तो अब तुम्हें ध्यान रखना है, जब यूज बोल दिया तो थेरेपेटिक और कॉस्मेटिक दोनों लिखना पड़ेगा, या तो स्पेसिफाई करता कि थेरेपेटिक लिखो, केवल यूज बोल दिया है तो तुम कॉस्मेटिक और थेरेपेटिक दोनों लिखोगे। यही बस चीजें थोड़ी सी समझनी है हमको, बात बाकी तो बस खत्म हो गया। Attempt the following, name the fibre which contain keratin, है ना, जब पढ़ रहे होगे तुम लोग क्या पढ़ोगे, फाइबर्स का सूचर्स के बारे में पढ़ोगे तो वहां पर यह आएगा कैराटिन कैसा कहां पाया जाता है, ठीक है। तो मान लिया एक बार को उसी तरह चलते हैं, शायद याद ना हो, ठीक है। Name the drug called the banda soap, banda soap, ठीक है। तो ये जिसने पढ़ रखा अच्छी बात है, नहीं पढ़ा वो नहीं कर पाएगा इसको। राइट the name और drug having the synonym bishop's weed, देखो सिनोनिम से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। बिशॉप्स वीड जिसने पढ़ रखा है याद होगा, नहीं पढ़ रखा कोई बात नहीं। Name the drug which contain shogaol, ठीक है ना। कहीं ना कहीं यहाँ पर क्वेश्चन जो है कंटेन शोगोल, मतलब यहाँ जो क्वेश्चन है थोड़े से कंपेरेटिव देखा जाए प्रीवियस जो हमारा दूसरा पेपर था यूपी वाला, वहाँ से कंपैरिजन में यहाँ थोड़े से क्या है डिफिकल्ट कह सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है। Which drug used in rheumatism, तो एंटी रूमेटिज्म ये वाला क्वेश्चन कर सकते हैं हम लोग, डायरेक्ट क्वेश्चन है। Name the drug which contain reserpine, reserpine एक काफी इंपॉर्टेंट केमिकल है, <coughs> ठीक है, जो कि याद होना चाहिए, क्वेश्चन जो केमिकल कॉन्स्टेंट में आता है। Write the name of drug having synonym puncture vine, यहाँ पे सिनोनिम वाले क्वेश्चन ज्यादा पूछ लिए गए। Give one example of probiotic, ये क्वेश्चन डायरेक्ट हो गया एक तरह से, ठीक है। In case of vasaka and clove which part of plant is used as a drug, अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रह सकता है बच्चों को, क्योंकि पार्ट जब डिस्ट्रीब्यूशन वाली बात आती है तो कौन सा पार्ट है क्लोव और इसमें, तो अगर याद है तो अच्छी बात है, वरना क्लोव का तो जैसा सबको ही पता है, थोड़ा कॉमन सेंस भी लगा लोगे कि यार क्लोव कहाँ पड़ा था। अरे क्लोव घर में खाते हैं ना हम लोग, क्या होता है उसे लौंग कहते हैं, फूल होता है वो, तो फ्लावर आ जाएगा, वसाका का नहीं है कोई बात नहीं, आधा नंबर तो मिलेगा इसमें। Write the two main constituent of guggul, guggul के दो कॉन्स्टिट्यूएंट, क्वेश्चन डायरेक्ट है। Write the two cosmetic use of olive oil, direct question है। Name the drug which contain aniline, important तो है ही एलिलिन तो सबको पता होगा। Name the drug belonging to Combretaceae family, कोई भी कॉम्बिट्रेसी फैमिली का कोई भी जो याद है वो लिख दोगे एक तरह से। Name the drug for which phthaloquin test is perform, अब हो सकता है टेस्ट को ना पढ़ा हो, जिसने पढ़ा है तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ा कोई बात नहीं। Write the commercial preparation of aloe vera gel, aloe vera gel की preparation, write one commercial preparation, उसका नाम दे देना यहाँ पर, ठीक है ना। नेम, अब कोई भी दे सकते हो। Name one drug for which Keller Killiani test is perform, famous है किलर कैलानी, पढ़ाई होगा याद होगा, भूल गए हो तो फिर भैया दिक्कत है। Write two main constituent of the rosemary oil, rosemary oil अपना था उसके कॉन्स्टिट्यूएंट, डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया। Name the phyto constituent for which Liebermann Burchard test is perform, famous है लाइबरमैन बुचार्ड, ठीक है। Give one example of modern herbal for formulation, give one example of modern herbal for formulation, याद है तो ठीक, उसमें भी ये सिंपल क्वेश्चन एक तरह से। Effleurage method is used for the isolation of which phytochemicals, तो कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं ये क्वेश्चन एकदम तो नहीं है, लेकिन हाँ थॉरली पढ़ा होगा तो एक दो तीन, इसको हटा दें, चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो कहीं ना कहीं मैं मान लेता हूं तेरह में हटा दो, दस, दस क्वेश्चन यहां से भी कर ले जाओगे। तो यानी कि मैं जो वही बात बोलता आ रहा हूं, ठीक है, <coughs> क्या बोलता आ रहा हूं कि, कि अगर सिलेबस को भी कायदे से पढ़ लिया है, ह-, जितनी हेडिंग्स है उनके बारे में तीन तीन चार चार लाइनें याद कर ली हैं, तो पास होना तो बड़ा ही आसान काम है, ठीक है, फेल नहीं हो सकते हो। दस पंद्रह नंबर ठीक है, आ गया, कुछ चीजें बिल्कुल नहीं पड़ी हैं तो कोई दिक्कत या घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है ना। और कोशिश ये करो, क्या करो कि इंटरनल जो वो होते हैं पेपर, वहीं पे कम से कम पंद्रह मार्क्स खींच लाओ, तो यहाँ केवल सिर्फ पच्चीस नंबर लाने हैं, बहुत आराम से आ जाएंगे। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो करना क्या है, पढ़ाई करनी है और रिवाइज करते रहना है चीजों को, और सिलेबस पे खास करके फोकस देना है। करोगे ना? Good, all the best.